हेलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप सब उमीद करती हूँ कि आप सब बहुत अच्छे होंगे तो चलिए आज बनाते हैं सत्टू की खचोरी बहुत ही असान तरीके से और ये बहुत टेस्टी बन के तयार होगी तो आप इसे जरूर से बना के ट्राइ कीजेगा और वीडियो का दरदरासा पीस के तयार कर लेंगे और आप बरतन ले रिए इसमें डाल देंगे शत्टू तो यहां पे आप सत्टू अपने हिसाब से कमजादा कॉंटिटी में ले सकते हैं तो अगर आपके पास नहीं है बहुत जगर सत्टू नहीं मिलता है बढ़िया कॉलेटी का तो जो भुने वे चने रहते हैं उसका छिलका निकाल के उसको पीस के आप छान के उसका पाउडर बना के भी ले सकते हैं तो अब यहाँ पे मैंने डाल दिया है एक छोटे सा इसका प्याज बारी कट करके और जो अधरक हरी मिर्च लसुन का पेस्ट बनाए था वो डाल दिया और यह जो आम वाला अचार होता है घर का बनावा वही लिया है और साथी एक चमसे नीबू का रस और बारी कटावा हरा धन्या डाल दिया थोड़ा सा पानी का छीटा देखे इसको अच्छे से मिला देंगे अगर आपके पस मिर्ची वाला अचार है भरवा जो मिर्ची वाला अचार होता है वो भी आप ले सकते हैं तो अब यहां पे एक चमसे सर्चो का तेल डाल दिया है थोड़ा सा पानी और डाला है और अगर आपके पस कोई भी अचार नहीं है तो आप सिर्फ सर्चो का तेल भी इसे बना सकते हैं, तो अब अच्छे से इसको mix कर देना है हाथ से तो इस तरीके से देखिए हमने इसको बना लेना है, तो यह हमारा stuffing बनके त्यार हो गई है, अब यहां पर मैंने ले ली है, bread cake slice और इसके चारू corner हम cut कर देंगे, इस तरीके से हम काट लेते हैं, देखे ए अबी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फट फट से चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजेगा तो यहां पे देखे जो हमने ब्रेट की स्लाइस को कट करके साइट निकाल लिए ना इसका हम प्रेट क्रम्प्स बना के रख लेते हैं और इधर अब एक बरतन में पानी ले लेंगे और एक ब्रेट स्लाइस लेंगे और इसमें डिप करेंगे और इसके बाद इसको हमने अच्छे से निचोड़ देना है पानी इसका निकाल लेना है तो इस तरीके से निचोड़ लेंगे उसके बाद जो सत्तु वाली स्टफिंग बना के रखी है एक से दे ऑघाखी इसा गुर् है इंहें उनल यह वी यह यह था और से तयाग째 स्ट्राइब कर दो तो हम एंटाय सीजवी से उनलिए प्रोट यहां पया से ती III कर लीधे तो यहां थोड़ा सबनी अदर तो यहां धोड़ा सब्रेश कर लिए उसके बाद गया साथ दोनु तरप से बढ़ा ॉरु जल जाएगा इसको इलट ठलट के दोनु तरप से बड़ा कलर आने तक किसको हमने पका लेना है तो देखे यहाँ पर यह दोनु तरफ से बहुत अच्छे से पग गई है बहुत ही अच्छा सा इसमें कलर आगिया है तो इसको हम निकाल लेते हैं इसी तरह के से हम सारी कजोरिया बना के त्यार करेंगे तो यहां पर हमारी बहुत ही बढ़ी आसी सद्दुगी कजोरिया बना के त्यार हो गई है बहुत ही असान तरह के से तो आप भी इसे जरूर से बना के ट्राइ कीजेगा और वीडियो अच्छा लगा हो तो पीस वीडियो को लाइक जरूर से कर दीजेगा चैनल पर आप नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा और साथ के साथ रेसीपी को जरूर से सेयर कर दीजेगा तो चलिए फिर मलते हैं किसी और रेसीपी के साथ तब तब कि लिए बाइ